आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? द पढ़ने वाले हैं, ठीक। और पहला क्वेश्चन मालूम है क्या आता है कि हम द को कहाँ यूज करें, है ना। तो अब देखते हैं कि हम द को कहाँ यूज कर सकते हैं। जनरल रूल्स क्या कहते हैं, जनरल पॉइंट्स क्या कहते हैं, इनकी बात कर लेते हैं जरा हम। कह रहा है कि द हम तब यूज करते हैं जब ऐसी कोई चीज रेफर करनी हो जो पहले से मेंशन कर रखी है। जैसे कि एग्जाम्पल कह रहा हूं, on Monday an unarmed man stole thousand dollars from the bank. पहले इतने पे आओ, मंडे को एक अनआर्म्ड मैन ने, मतलब उसके पास कोई हथियार नहीं था, उसने बैंक से कितना चुरा लिया? थाउजेंड डॉलर्स चुरा लिया। और अगर चुरा लिया तो आदमी क्या हो गया? चोर हो गया। और चोर हो गया तो इसके बारे में पहले से पता चल गया, ऑलरेडी मेंशन्ड हो गया। और ऑलरेडी मेंशन्ड हो गया तो यहां पर क्या आ गया? The thief आ गया। ठीक है, अगले वाले सेंटेंस पे आते हैं। कह रहा है I was walking past Benny's bakery. तो ये बेकरी का नाम पहले दे दिया, कौन सी बेकरी की बात कर रहे हैं? बेनीज बेकरी, पहले से पता चल गया। आगे जब इसी बेकरी की बात हुई तो क्या लगा देंगे? द लगा देंगे। फिर कह रहा है there is a position available in my team, the job will involve some international travel. Position जो बात कर रहा है वो जॉब की बात कर रहा है, तो हम जॉब के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं, इसलिए यहां पर जॉब से पहले क्या आया है? द आया है। इसका सिंपल सा मतलब यह है कि अगर हमें उसी सेंटेंसेस में पहले ही कोई चीज डिफाइन कर दी गई है, दोबारा उस शब्द को लाते समय हम क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। क्या ये पॉइंट क्लियर है? फाइन, अगले पॉइंट पे चलते हैं। या हम ये अज्यूम कर लें कि हम जिसकी बात कर रहे हैं वो एक ही है या फिक्स है कि हम किसकी बात कर रहे हैं, पहले से पता है, भले ही मेंशन ना किया जा रहा हो। जैसे कि we are going to attend the class. आप अपने किसी दोस्त से बात करो कि यार हम लोग कहाँ जा रहे हैं? क्लास अटेंड करने। तो आपको द लगाने की जरूरत, मतलब द अगर लगा रहे हो तो पहले से मेंशन करने की जरूरत नहीं कि आप कौन सी क्लास की बात कर रहे हो, राइट। वो अंडरस्टूड है कि आप कौन सी क्लास की बात कर रहे हो। वही पॉइंट है। जैसे we went on a walk in the forest yesterday, तो ये अंडरस्टूड है कि कौन से फॉरेस्ट की बात की जा रही है। Where is the bathroom, understood है, राइट। फिर आते हैं turn left and go to number 45, our house is across from the Italian restaurant. कोई होगा इटालियन रेस्टोरेंट जो फिक्स है, उसके बारे में सबको पता है पहले से ही, तो द लग गया, राइट। अच्छा, ये वाला लास्ट वाला सेंटेंस तो कोई इंपॉर्टेंट है। कह रहा my father enjoyed the book you gave him. कौन सी बुक एंजॉय की? जो आपने दी है। तो यहां से ही इस बुक को क्या बना दिया? स्पेसिफिक बना दिया। क्लियर हो गया हमें?
अगले पॉइंट पे आते हैं, says use the in sentences और clauses where you define और identify a particular person और ऑब्जेक्ट। मतलब अब सिंपली अगर आपने जैसे भी ऊपर वाला सेंटेंस था ना, स्पेसिफिक बना दिया था, आप बस स्पेसिफिक बना दो, फिर कहीं भी लगा सकते हो, एनीवेयर। जैसे क्या कह रहा है, the man who wrote this book. कौन से मैन की बात हो रही है भाई? जिसने इस किताब को लिखा। अगर उसी सेंटेंस में हमें यह पता चल जाए कि हम कौन से, कौन सी या कौन सा की बात कर रहे हैं, अगर उसी सेंटेंस में पता चल रहा है तो वो क्या हो चुके हैं, स्पेसिफिक हो चुके हैं। जैसे कौन सा मैन, जिसने बुक लिखी, तो स्पेसिफिक हो गया ना, तो the man. Similarly I scratched the red car parked outside. मैंने कौन सी कार स्क्रैच की? रेड कार जो बाहर खड़ी है, हो गया specific. I live in the small house with a blue door. कौन से छोटे घर में? ब्लू डोर वाले में। He is the doctor I came to see. और मैं कौन से डॉक्टर से मिलने आया हूँ? या सॉरी, ये कौन सा डॉक्टर है जिससे मैं मिलने आया हूँ? करेक्ट है, फाइन। फिर आते हैं सुपरलेटिव डिग्रीज और ऑर्डिनल नंबर्स के पहले। अब हाईएस्ट वर्ड क्या है हमारा? सुपरलेटिव डिग्री है। लास्ट वर्ड क्या है? सुपरलेटिव डिग्री है। अगर आप इसको ध्यान से देखो तो ये लिखा हुआ है the plus superlative degree, अरे यार नाउन, और ये जो नाउन आया है ये कॉमन नाउन रहेगा हमेशा। कौन सा नाउन रहेगा भाई? और ये जो सुपरलेटिव डिग्री वाला केस है ना बेटा, यही केस होता है सेम में भी, यही केस होता है ऑर्डिनल में भी, और यही केस होता है ओनली में भी। किसमें? ओनली, सेम और ऑर्डिनल। अब जैसे हाईएस्ट के बाद बिल्डिंग वर्ड आ गया तो नाउन हमारा कॉमन नाउन था, पहले क्या लग गया? दा लग गया। लास्ट के बाद क्या आ गया? चैप्टर आ गया। लास्ट हमारा ऑर्डिनल है, क्या है हमारा? ऑर्डिनल। तो उसके बाद जो चैप्टर वर्ड है वो क्या हमारा कॉमन नाउन है, द आ गया। अगर मैं कहूँ कि I stood first in the class, तो फर्स्ट के तुरंत बाद तो कोई नाउन नहीं है ना, तब आपको द लगाने की जरूरत नहीं है। क्लियर हुआ? Similarly the tallest person the third time. Clear है भाई? चले आगे बढ़ते हैं। अगर आपको कुछ नोट करना रहेगा तो आप बाद में वीडियो पॉज करके नोट कर लेंगे, ठीक है।
अब अगर हमें किसी प्रॉपर नाउन से पहले द लगाना है तो क्या सिनेरियो हो सकता है? ज्योग्राफिकल एरियाज जानते हो क्या? जैसे कि rivers, mountain ranges, groups of islands, canals, oceans, seas. मतलब अगर आप ये सोचो कि धरती पे इंसान नहीं होता, फिर धरती पे जो बड़ी बड़ी चीजें दिखाई देती हैं उन्हें हम ज्योग्राफिकल एरियाज या ज्योग्राफिकल फिगर्स बोलते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? जंगल दिख रहा है पूरा पूरा, जंगल का नाम पता हो द लगा दो, समझ रहे हो? रिवर और ओशन और सी तो मेंशन किया ही गया है यहां पर, ठीक है। अब जैसे आर्कटिक क्या है हमारा? ओशन। अटलांटिक क्या है? ओशन। नाइल क्या है? नदी, इसको हिंदी में नील नदी कहा जाता है, राइट। और रॉकी माउंटेन्स क्या है? ये माउंटेन रेंज है, ध्यान रखेंगे। क्या ये माउंटेन रेंज है? ग्रुप ऑफ आइलैंड्स का कोई एग्जांपल दे सकते हो? करेक्ट। और Bahamas, Lakshadweep is not actually group of islands, that's a single island, right? Fine. अभी हम ग्रुप ऑफ आइलैंड्स की बात कर रहे हैं। अंडमान एंड निकोबार ना, ये कंप्लीट आइलैंड्स का नाम है, उसमें 25 आइलैंड्स है लगभग, ठीक है। तो उनको मिलाकर के बोलते हैं अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। I have heard of Nicobar, I haven't heard of Nicobars. अच्छा, अभी ये जो नेदरलैंड्स लिखा हुआ है इसका दो सिनेरियो, एक तो इसके नाम में ऐसा आ रहा है इसलिए द आया, फिलीपींस का नाम में ऐसा आ रहा है इसलिए द आया, बाकी नेदरलैंड्स ग्रुप ऑफ आइलैंड्स भी है। क्लियर है? तो इंडिया में कहाँ है लास्ट में एस लगाते हैं हम? नहीं लगाते ना। तो अगर किसी कंट्री का नाम एस पे खत्म हो रहा है तो आप उसके साथ द लगा सकते हैं, जैसे वेस्ट इंडीज, बहामास, नेदरलैंड्स, है ना, फिलीपींस, और आपको याद आए तो जिसमें से अगर मैं फिलीपींस को छोड़ दूं तो बाकी जितने बताए जैसे वेस्ट इंडीज है, बहामास, ये ग्रुप ऑफ आइलैंड्स भी हैं, इसलिए इनके नाम में एस लगता है। क्लियर है? नहीं, यूएसए का कॉन्सेप्ट अलग है, ठीक है। ये जो कंप्लीट नाम है उसमें लास्ट में एस आ रहा है, है ना, तो यूएसए का कॉन्सेप्ट अलग है, उसको अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। क्लियर है? फाइन। ये देखो आ गया, अगर किसी कंट्री के नेम में स्टेट्स, किंगडम और रिपब्लिक मेंशन किया जा रहा है तो आप उसके नाम के पहले क्या लगा सकते हो? द लगा सकते हो। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, चाहे तो द यूएसए बोलो शॉर्ट में, चाहो तो कंप्लीट करके the United States of America बोलो। क्लियर है? द रिपब्लिक ऑफ चाइना सुना होगा, the Republic of South Africa भी सुना होगा, राइट? नहीं सुना? कोई बात नहीं, साउथ अफ्रीका का जो पूरा नाम लिखा जाता है वो आर एस ए लिखा जाता है, रिपब्लिक ऑफ साउथ अफ्रीका। जब english में इसको यूज करते हैं तो द लगा देते हैं उसके पहले, राइट? फाइन। अब अगर ध्यान दो तो गार्डियन जो एक न्यूज़पेपर, ये भी english का न्यूज़पेपर है, बोलो हाँ या ना? और जो न्यूयॉर्क टाइम्स है ये भी कौन सा न्यूज़पेपर है? english का ही न्यूज़पेपर है। क्लियर हो गया हमें? फाइन। फिर आते हैं इधर, famous buildings, works of art, museums और मॉन्यूमेंट्स। अगर कोई भी स्ट्रक्चर हमारा फेमस है, क्या है? फेमस है, तो उसके नाम के पहले दा लगा सकते हैं। जैसे वियतनाम मेमोरियल फेमस है, दा लग गया। लॉवरे एंड मोनालिसा, द लग गया। एफिल टावर क्या है? फेमस स्ट्रक्चर है। The globe famous जगह है, ठीक है। ताजमहल क्या है? फेमस स्ट्रक्चर है कि नहीं है? फाइन। I of London जानते हैं क्या आप? नहीं, चलो देख लिया जाए। ये भी वैसे एक फेमस स्ट्रक्चर है, अगर आपको नहीं पता है तो आपको पता होना चाहिए था। सो है ना, इसको आई ऑफ लंदन बोलते हैं, ठीक है। और ये फेमस स्ट्रक्चर है इसलिए इसके नाम के पहले हम दा लगा सकते हैं। क्लियर है भाई? फिर कह रहा है कि अगर हम होटल के नाम के पहले, रेस्टोरेंट के नाम के पहले दा लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, बशर्ते उसके नाम के पहले कोई इंसान का नाम ना आया हो, ठीक है। अब इसे the Piccadilly, the Ambience, the Leela सुना है ना, the Radisson Blu, क्या बोल रहे हो? द ताज, बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर किसी ने लिखवा दिया शारदा तो मुश्किल है, ठीक है। फिर आते हैं इधर कि अगर हमें मान लो किसी के सरनेम को इस्तेमाल करते हुए फैमिली रिप्रेजेंट करनी है तो हम the plus surname plus S लगा देते हैं। जैसे कि स्मिथ क्या है, एक तरह से सरनेम है, यहां क्या लगा दिया तो एस लगा दिया लास्ट में, और ये पूरी फैमिली हमने क्या कर दी, रिप्रेजेंट कर दी। क्लियर है? आपका सरनेम क्या है, आप उसके पहले द लगाओ और ग्रोवर के बाद में एस लगा दो, क्या हो जाएगा? तो वो पूरी फैमिली को रिप्रेजेंट कर रहा है। फैमिली में सिर्फ आपकी फैमिली भी आ सकती है, और याद रखिएगा उस फैमिली में पूरी ग्रो-, ग्रोवर फैमिली भी आ सकती है, ठीक है। चलो भाई, अच्छा अगर आप एक चीज ध्यान दें तो the browns के बाद में आर लगा हुआ है, मतलब इस तरह से जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो उसको प्लूरल ट्रीट करते हैं। कैसे ट्रीट करते हैं? प्लूरल, ठीक है।
अब ये अगला क्वेश्चन कि अभी तक तुम ये पढ़ रहे थे कहाँ यूज करना है, अब क्या पढ़ेंगे हम, कहाँ यूज नहीं करना है। दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है ना। फाइन। कंट्रीज के नाम के पहले द नहीं लगाना है। अब पीछे जो केस छोड़ दिया वो यूनियन वाला था, और दूसरा था अगर लास्ट में ऐसा आ रहा है, उन दोनों को छोड़ दोगे तो बाकी किसी भी कंट्री के नाम के पहले द नहीं आएगा। जैसे इंडिया से पहले द लगा सकते हैं क्या? जापान के पहले द लगा सकते हैं क्या? इंडोनेशिया के पहले द लगा सकते हैं क्या? नहीं। फाइन। आगे आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। कह रहा है कि हमें किसी लैंग्वेज के नाम के साथ द नहीं लगाना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए? तो क्या हम लोग the English पढ़ रहे हैं? नहीं। लेकिन एक कंसेप्ट होता है बहुत सिंपल सा कि अगर आपने द लगाया है लैंग्वेज के साथ में तो ये कई बारी वहां की सिटीजनशिप को रिप्रेजेंट कर देता है। ठीक है, जैसे कि the French are here, suppose, usually ऐसा मानेंगे फिर कि the people from France, बात समझ गए? हाँ, क्योंकि हिंदी के नाम पे कोई कंट्री नहीं है, और जो हिंदुस्तान बोलते हैं वो हिंदू धर्म की वजह से है, तो इसलिए द हिंदी तो बोल नहीं सकते हैं। द हिंदी अगर आप बोल रहे हो तो कॉन्सेप्ट ये बन जाएगा the people who are speaking Hindi, right? ऐसा। हाँ, नहीं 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 नहीं, it it must not be like that. यहां पर हमने फ्रेंच तो एस तो नहीं लगाया ना, हाँ, तो उसमें हिंदी में भी एस नहीं लगाना है, ठीक है। फाइन। फिर आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, it says कि हमें मील्स के नाम के पहले कभी द नहीं लगाना चाहिए। So I am going to the lunch, that's wrong. लेकिन अभी थोड़ी देर पहले डिस्कशन हुआ था कि अगर आप किसी भी तरीके से इसको, अ, स्पेसिफिक बना दो, जैसे I am going to the lunch, uh, hosted by for mister X mister Y, जो भी करना चाहूं, तो वो लंच हमारा स्पेसिफिक हो गया। हमने ये बता दिया मैं कौन सा लंच के लिए जा रहा हूं, जो मिस्टर एक्स क्या कर रहे हैं, होस्ट कर रहे हैं, राइट? तब the lunch बोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं भाई जरा। अगर कोई टाइटल किसी पर्सन के नाम के साथ कंबाइन हो गया है तो द नहीं लगाते हैं। जैसे कि क्वीन एलिजाबेथ, तो क्वीन यहां पर क्या है, टाइटल है, एलिजाबेथ क्या है, नाम है, तो आपने द नहीं लगाना है वहां पर, ठीक है।
प्रेसिडेंट केनेडी, प्रेसिडेंट हमारा क्या टाइटल है, केनेडी क्या हो गया? नाम हो गया, तो हमें द नहीं लगाना है। Prime minister mister Narendra Modi, the नहीं लगाना है, ठीक है, फाइन। फिर अगर कभी पॉजेसिव केस आया है, पॉजेसिव केस का मतलब समझते हैं क्या? हाँ, जैसे my, your, his, Pankaj, Sheila's and so, right. तो उसके तुरंत बाद फिर कभी द नहीं आ सकता। जैसे his brothers car, तो ब्रदर्स के बाद the car नहीं आएगा, राइट। पीटर्स हाउस, तो पीटर्स के बाद द नहीं आएगा, क्लियर है, फाइन। फिर आगे आते हैं, और कहां नहीं यूज करना है तो प्रोफेशन के साथ नहीं लगाते हैं, डेजिग्नेशन के साथ लगाते हैं। किसके साथ लगाते हैं? डेजिग्नेशन का मतलब होता है जो किसी ग्रुप को रिप्रेजेंट करे। जैसे मैनेजर क्या करता है? ब्रांच को रिप्रेजेंट करता है। एचओडी क्या करता है? डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट करता है। चीफ मिनिस्टर क्या करता है? स्टेट को रिप्रेजेंट करता है। प्राइम मिनिस्टर क्या करता है? कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। प्रेसिडेंट क्या करता है? कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। तो वहां पर दा लगा सकते हैं, वो क्या है? डेजिग्नेशंस हैं। क्लियर हो गया हमें? फाइन। फिर आते हैं, अगर इंडिविजुअल माउंटेन है या इंडिविजुअल लेक है या इंडिविजुअल आइलैंड है तो द नहीं आएगा। क्या यह बात वहां पर मैंने आपको बोली थी कि आप ध्यान दें, माउंटेन रेंज है, राइट। जहां पर एक बड़ी गलती हम लोग अपने एग्जाम्स में क्या करते हैं, वहां पर आ जाता है the mount Everest. क्या आ जाता है? पढ़ने में कई बार लोगों को ठीक लगता है, लेकिन ये the mount Everest क्या है एक्चुअली? ये हीट कुछ ज्यादा नहीं एब्जॉर्ब कर रहा है, तो ये जो द आया ना माउंट के पहले, इसकी जरूरत नहीं है। कश्मीर में कौन सी झील है बेटा? डल लेक। तो हम डल लेक से पहले भी द का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और सिंगल आइलैंड की अगर बात करो तो श्रीलंका अपने आप में क्या है? सिंगल आइलैंड है। तो क्या यहां पर हम द लगाएंगे? नहीं लगाएंगे। क्लियर है?